नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको बताने वाला हूँ साउथ वेस्ट में अगर टॉयलेट है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का मतलब ऐसा क्वेश्चन आता है कि साउथ वेस्ट में टॉयलेट है, कुछ बोलते हैं कि ये ओके है, कुछ बोलते हैं नहीं है, तो इसमें क्या कंफ्यूजन है, ये कब ओके है या फिर कहाँ पर ओके है, ये हम देखेंगे। अगर साउथ वेस्ट में आपका टॉयलेट है भी तो इसका क्या रेमेडी कर सकते हैं, ये भी मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसको सब्सक्राइब कीजिएगा और इस इंफॉर्मेशन को आपके दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा। जैसा मैंने आपको पहले कहा है कि नैऋत्य कोण में टॉयलेट और उसका उपाय, सबसे पहले ये देखना जरूरी है दोस्तों कि आपका टॉयलेट जो है वो नैऋत्य कोण में है या फिर उसके नज़दीक किसी दूसरे वास्तु पद में है। दूसरे वास्तु पद में इसका मतलब क्या है वो हम देखेंगे। समझिए ये एक घर है, ठीक है, हम इसके सबसे पहले देखेंगे मेन डायरेक्शन। दोस्तों आपका घर में भी रेक्टेंगल हो सकता है, स्क्वायर हो सकता है, तो डायरेक्शन मैटर नहीं करेगा। आपको कंपास से चेक करना है कि आपके ये डायरेक्शन कहाँ पर आ रहे हैं, ठीक है, और उसी हिसाब से आपको पता, आपको रेमेडीज क्या करना है वो पता चलेगा। मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर मैंने रेक्टेंगल में आपको दिखा, यहाँ पर मैंने रेक्टेंगल दिखाया है, इसका मतलब ये नहीं है कि आपका जो घर है वो भी रेक्टेंगल ही रहेगा, ऐसी बात नहीं है। वो कट हो सकता है या ऐसा कुछ, लेकिन आपको घर का जो सेंटर है उस सेंटर में कंपास लेके आपको रुकना है। अप्रोक्सीमेट सेंटर आप निकालिए, वहां पर कंपास लगाइए, कंपास में नॉर्थ जिधर भी दिखाएगा उस प्रकार से नॉर्थ देख के बाकी डायरेक्शन आपको मिल जाएंगे, तो आप आपके जो टॉयलेट है उसका एग्जैक्ट प्लेस निकाल सकते हो। तो यहाँ पर रफली हम देखेंगे कि यहाँ पर डायरेक्शंस ओके है, ठीक है, तो वो हिसाब से अगर हमने मुख्य दिशाएं तो देखी है, अगर उप दिशाएं भी हम देखते हैं तो उप दिशाएं जो आएगी साउथ ईस्ट, south west यहाँ पर आएगी। अभी तो हम साउथ वेस्ट की बात करेंगे क्योंकि आज का हमारा मेन टॉपिक वो है। ये हो गई साउथ वेस्ट डायरेक्शन यहाँ पर। बाकी की दिशाओं में टॉयलेट्स रहेंगे तो क्या है, अगर आपको उसके उपाय वगैरह चाहिए तो नॉर्थ ईस्ट का आई थिंक मैंने एक वीडियो अपलोड किया है। अगर आपको उपाय चाहिए तो आप कृपया कमेंट में बताइए कि आपको कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए, तो मैं उस हिसाब से रेमेडीज के वीडियोस बना सकता हूँ। तो दोस्तों आगे देखते हैं हम साउथ वेस्ट। ये साउथ वेस्ट डायरेक्शन यहाँ पर आएगा। अभी आपका टॉयलेट अगर एग्जैक्टली साउथ वेस्ट के एक्सेस में है, एक्सेस में मतलब आपने कंपास लगाकर यहाँ पर नॉर्थ देखा और आपका साउथ वेस्ट इधर आया और टॉयलेट इधर ही है, इसका मतलब आपका टॉयलेट साउथ वेस्ट में है। साउथ वेस्ट के थोड़ा सा यहाँ पर जो डायरेक्शन आता है साउथ वेस्ट और साउथ के बीच में, इस डायरेक्शन को कहते हैं south south west. Okay, south south west और वैसे ही इधर भी वेस्ट और साउथ वेस्ट के बीच में आएगा वेस्ट साउथ वेस्ट। तो अभी हम सिर्फ south west, south south west इनकी बात करेंगे। साउथ साउथ वेस्ट जो direction है इसको वैसे भी डिस्पोजल जोन कहा जाता है। डिस्पोजल जोन मतलब आप यहाँ पे टॉयलेट बना सकते हैं, टॉयलेट यहाँ पर रहना कोई प्रॉब्लम नहीं कर सकता है। यहाँ पर टॉयलेट जो है वो अच्छे रिजल्ट्स देता है। इसके अलावा भी एक direction है जो कि वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट के बीच में आता है, वेस्ट नॉर्थ वेस्ट, ये जगह भी टॉयलेट के लिए ओके है, यहाँ पर कोई निगेटिव रिजल्ट नहीं आता है, जिसको हम न्यूट्रल कह कह सकते हैं कि टॉयलेट का कोई निगेटिव रिजल्ट वहां पर नहीं है। तो इसलिए अभी तो साउथ साउथ वेस्ट हम देखते हैं। अगर आपका टॉयलेट समझिए साउथ साउथ वेस्ट जोन में आ रहा है तो आपको कोई उपाय करने की वैसे तो जरूरत नहीं है, ठीक है। तो साउथ साउथ वेस्ट जोन जो है उसको आप अगर compass पे देखोगे तो आप देखेंगे कि उसका एक एरिया आएगा, उतना एरिया में टॉयलेट है तो वो चलेगा। अगर वो उसके बाहर साउथ की तरफ जा रहा है तो आपको साउथ direction में टॉयलेट आने के बाद में जो भी प्रॉब्लम होते हैं तो उसके उपाय करने पड़ेंगे। साउथ direction में एग्जैक्टली कहाँ पर आता है वो देख के उसको हम कौन सा मेटल यूज करना है या फिर कौन से कलर का वहां पर टेप यूज कर सकते हैं, ये सभी चीजें हम देख सकते हैं, ठीक है। इसके लिए एक बेसिक रेमेडी है वो भी मैं आपको बताऊंगा। साउथ वेस्ट अभी तो हमने देखा अगर साउथ की तरफ आ रहा है तो आप compass से पता कर सकते हैं कि साउथ साउथ वेस्ट में है या साउथ में। सेकंड, अगर आपका साउथ वेस्ट जोन में आ रहा है टॉयलेट तो ये वास्तु दोष है, क्योंकि साउथ वेस्ट जो है ये आपका स्टेबिलिटी का direction है, पितरों की दिशा है, राहु का direction है। यहाँ पर जो है पानी बिल्कुल नहीं चाहिए साउथ वेस्ट direction में। अगर पानी इन द सेंस बाकी और कुछ चीजें हैं, आपका समझो किचन साउथ वेस्ट में है, सिंक वहां पर आ रहा है या washing place है या फिर कुछ टैंक बना है, इन सभी चीजों के लिए क्या रेमेडीज है वो अलग टॉपिक है। अभी हम सिर्फ टॉयलेट का देखेंगे। अगर यहाँ पर टॉयलेट आ रहा है तो सबसे पहले तो ये प्रॉब्लम होगा कि यहाँ पर गड्ढा बनेगा अगर इंडियन टॉयलेट है तो। अगर इंडियन नहीं है, अगर आपका कमोड है और वो भी वॉल माउंटेड है तो ये एक अच्छी बात है, लेकिन फिर भी यहाँ पर पानी का फ्लो आ रहा है तो इसको क्या रेमेडी कर सकते हैं। तो सबसे बेसिक रेमेडी, अगर आपका टॉयलेट कभी भी किसी भी गलत दिशा में आ रहा है, गलत मतलब साउथ साउथ वेस्ट और वेस्ट साउथ वेस्ट, ये दोनों जगह छोड़कर आपका टॉयलेट, ना कि बाथरूम की मैं बात कर रहा हूँ, I am talking about toilet, अगर टॉयलेट किसी भी दूसरी दिशा में आ रहा है जहां पर नहीं होना चाहिए तो आपको सबसे बेसिक रेमेडी दोस्तों ये करना है कि उस टॉयलेट में आपको कांच के बाउल में जो सागरी नमक होता है वो रखना है, जिसको खड़ी मीठ भी बोलते हैं, वो आप वहां पर रखना है।
ये जो नमक है ये आप हर हफ्ते चेंज करोगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। स्टार्टिंग में अगर एक हफ्ते तक आप इसको दो तीन दिन, दो तीन दिन में चेंज करोगे, यानी कि एक हफ्ते में दो बार अगर आप चेंज करोगे पहले वीक में, तो ये बहुत अच्छा है। बाद में आप एक हफ्ते में दो हफ्ते में चेंज कर सकते हैं। इसको वेट नहीं होने देना। अगर इसमें पानी जमा होता है, ज़्यादा करके बारिश के दिनों में ये ज़्यादा वेट हो जाता है, इसमें पानी जमा होता है, तो ऐसा नहीं होने देना। अगर ऐसा हो रहा है तो वो निकाल देना है और दूसरा नमक वहाँ पे रखना है, ठीक है। अब सेकेंड थिंग, वहाँ पर आपको और एक कांच का बाउल लेना है और उसमें आपके पास अगर फिटकरी है, आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप में मिल जाएगी, आप <clears throat> फिटकरी लाना है और वो फिटकरी के एक दो तीन टुकड़े उसमें रखना है। और ये जो फिटकरी है ये आपको एक 20 दिन 25 दिन में एक बार चेंज करना है, यानी कि पुरानी वाली निकाल देना है, दूसरी फिटकरी वहां पर रखना है। ये सबसे बेसिक उपाय है। अगर आपका टॉयलेट किसी भी रॉन्ग direction में आ रहा है तो वहां पर जो निगेटिविटी क्रिएट हो रही है रॉन्ग direction की वजह से, वो कम होने में मदद मिलेगी। अभी सिर्फ साउथ वेस्ट के लिए क्या उपाय कर सकते हैं, तो साउथ वेस्ट के लिए आपको क्या करना है, आपका जो इंडियन टॉयलेट अगर वहां पर है तो उसके साइड में एक चार इंच की येलो कलर की पट्टी आपको, एक तो टेप भी मिलता है, यानी कि हम जिसको चिपकाने का टेप कहते हैं, येलो कलर का टेप भी आपको मिलता है, ऑनलाइन मिल जाएगा, वो आप लगा सकते हैं। चार इंच जाड़ी वाला मिलता है, उसका लेंथ जो है वो चार इंच का रहे, विड्थ जो है वो चार इंच का रहेगा। आप उसको चार इंच का टेप वहां पर लगा सकते हैं, या फिर आप सीधा सीधा येलो कलर भी वहां पर लगा सकते हैं। मिनिमम उसकी जाड़ी चार इंच तो भी रहना चाहिए, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है। ये रेमेडी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगा अगर आपका टॉयलेट साउथ वेस्ट में है। अगर टॉयलेट साउथ south west में है तो उसको आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, ये आपको ध्यान में रखना है। सिर्फ और सिर्फ अगर आपका टॉयलेट साउथ वेस्ट में है और सेप्टिक टैंक भी आपने यहीं पर बनाया है तो डेफिनेटली वो साउथ वेस्ट की तरफ जाएगा, तो वो रॉन्ग है, वैसा नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों ये एक रेमेडी मैंने आपको बताई है साउथ वेस्ट के लिए, आप ये जरूर कीजिए। आपका टॉयलेट अगर इस दिशा में है तो हम आप ये रेमेडी कीजिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you दोस्तों।